जिन लोगों ने भी bihar deled का फॉर्म भरा है उनके लिए ये इम्पोर्टेंट नोटिस है। और ये नोटिस जो है आप यहाँ पे देख सकते हो कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जारी किया गया है। और ये नोटिस जो है आपको एक आखिरी मौका देता है। अगर आपने फॉर्म में कुछ भी गलत भरा है तो आप उसे सुधार कर सकते हो, चाहे वो फ़ोटो सिग्नेचर का इशू हो या मदर्स नेम हो, फादर्स नेम हो, D A D O B category, या आपने सर्टिफिकेट गलत अपलोड कर दिया हो या सिग्नेचर से कोई भी अगर आपका गलती है तो आप इसे सुधार कर सकते हो। और इसके लिए आपको एक अंतिम मौका दिया गया है। और ये जो सुधार जो है आपका बाईस तारीख से स्टार्ट होगा और छब्बीस तारीख तक आप यहाँ पे देख सकते हो, छब्बीस तारीख तक जो है ये आपका सुधार होगा और इसके बाद आपको कोई मौका नहीं दिया जाएगा। तो आप लोग इसके पहले सुधार कर लें। और एक बात और, ये जो मतलब जिसका कैटेगरी में गलती हो गया था, चाहे कैटेगरी में गलती हो गया हो गया होगा और वो अपना कैटेगरी चेंज करना चाहते हैं, तो उनके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो अतिरिक्त दो सौ रुपया चार्जेज रखा गया है। तो आप लोग इसको जल्द से जल्द सुधार कर लो, क्योंकि इसके बाद कोई मौका नहीं दिया जाएगा और आपका एक साल जो कीमती साल जो है वो बर्बाद हो जाएगा। आप यहाँ पर नोटिस को अच्छे ढंग से पढ़ लो। यहाँ पे दिया गया है कि पाठ्यक्रम के चौबीस छब्बीस में नामांकन हेतु डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि जिन अभ्यर्थियों द्वारा डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2020-24 हेतु सही एवं पूर्ण परीक्षाफल आवेदन का शुल्क जमा हो गया है, उनका डमी प्रवेश पत्र आप जो है अपना डमी प्रवेश पत्र जो है कल से यानी कि 22 से लेके 26 तारीख तक वेबसाइट पे अपलोड रहेगा। और सभी अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि वे डमी प्रवेश पत्र डमी प्रवेश पत्र में मुद्रित एक एक विवरण को सावधानी से जांच लें। आप पूरी पूरे अस्थिर से अपने फ़ोन में ही डाउनलोड कीजिएगा और उसे अच्छे तरीके से पढ़िएगा। यदि इसमें कोई भी त्रुटि होता है तो आप उसे सुधार लें। और मेन बात है यहाँ पे कैटेगरी का, तो कैटेगरी के लिए अतिरिक्त जो है दो सौ रुपया का चार्ज रखा गया है। तो इसमें आपको अगर कैटेगरी गलत है तो कैटेगरी पे ही पता है आपका एडमिशन जो आरक्षण मिलता है उसे सुधार लें, ठीक है। डीएलएड संबंधित आ, कोई भी अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यहाँ आपको डीएलएड से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो हम आपको वो सूचना अपने चैनल के माध्यम से ज़रूर पहुँचाएँगे। Thank you.